साल उन्नीस सौ पचहत्तर में Prakash Jha की पहली documentary film under the blue आई थी, जिस पर रिलीज होने के बाद प्रतिबंध लगा दिया गया था। यह डॉक्यूमेंट्री बिहार शरीफ में हुए दंगों पर आधारित था। फिल्म दामुल में Prakash Jha को बॉलीवुड में पहचान मिली थी। इस फिल्म को राष्ट्रीय पुरस्कार भी मिला था, जिसके बाद Prakash Jha bollywood में स्थापित हो गए। यह फिल्म बिहार के बंधुआ मजदूरों के ऊपर बनाई गई थी। पटना और जमशेदपुर में बने हाईटेक मॉल के मालिक बॉलीवुड के जाने माने निर्माता, निर्देशक और पटकथा लेखक, कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों को अपने नाम करने वाले, बिहार से चलकर मुंबई के बॉलीवुड में अपनी पहचान बनाने वाले, आज हम एक ऐसे शख्सियत का जीवन परिचय करवाने जा रहा हूं जिनका नाम है Prakash Jha. भारतीय सिनेमा जगत का शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति हो जो कि आज Prakash Jha को नहीं जानता है। gangajal और अपहरण जैसी दमदार हिट फिल्मों के निर्देशक Prakash Jha हैं। इसके अलावे वह हमेशा से अपनी फिल्मों के माध्यम से बिहार की पृष्ठभूमि को लोगों के सामने लाने का प्रयास करते रहे हैं। आज Prakash Jha Patna और जमशेदपुर में बने super deluxe hitech P and M mall के भी मालिक हैं। Prakash Jha का जन्म सत्ताईस फरवरी उन्नीस सौ बावन को बिहार राज्य के पश्चिमी चंपारण जिले में हुआ था। इनके पिता का नाम तेजनाथ झा है। Prakash Jha की आरंभिक शिक्षा तिलैया के सैनिक स्कूल में हुई थी, जो कोडरमा जिले में पड़ता है। इसके बाद उन्होंने दिल्ली विश्वविद्यालय से भौतिकी में स्नातक की उपाधि प्राप्त किया। मायानगरी मुंबई जाने और चित्रकार बनने के कारणों से उन्होंने अपनी पढ़ाई को बीच में ही छोड़कर उन्नीस सौ तिहत्तर में film and television institute of India के एक एडिटिंग कोर्स में नामांकन करवाया था, लेकिन उन्नीस सौ चौहत्तर के छात्र आंदोलन के कारणों से यह संस्थान कुछ समय के लिए बंद हो गया था। इन कारणों से Prakash Jha की पढ़ाई बीच में ही छूट गई थी। इस घटना के बाद उन्होंने मुंबई जाने का निर्णय किया और उसके बाद फिर कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। Prakash Jha के नाम कई मल्टी स्टार कास्ट वाली फिल्में, जिनमें Chakravyuh और Aarakshan का नाम आता है। इन सभी के साथ साथ Prakash Jha की एक प्रोडक्शन कंपनी भी है। Prakash Jha के वैवाहिक जीवन, उन्होंने एक नेपाली अभिनेत्री देवती नवल से विवाह किया था, लेकिन उनका यह विवाह सफल नहीं हो सका। साल दो हज़ार पाँच में इन दोनों के बीच तलाक हो गया था। बता दें कि Prakash Jha का एक बेटा भी है जिसका नाम प्रिय रंजन है।
इसके साथ ही उन्होंने एक बेटी को भी गोद लिया है। Prakash Jha ने कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों को अपने नाम किया है, जिसमें फिल्म फेयर अवार्ड और राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जैसे बड़े अवार्ड भी शामिल हैं। साल उन्नीस सौ चौरासी में Prakash Jha ने फिल्म हिप हिप हुर्रे के साथ निर्देशक की शुरुआत किया था। यह संदेश आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। यदि इस संदेश को आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और यदि आप इस संदेश को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक ज़रूर कीजिएगा।